नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों, अगर आप IPO में पैसा लगाते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आने वाले समय में, आने वाले हफ्ते में पाँच पाँच IPO आ रहे हैं। अभी एक IPO चल भी रहा है, सबका GREY MARKET PREMIUM, कंपनी के बारे में छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन भी आपको देने की कोशिश करेंगे। और वैसे भी मैं आपको कई बार कह चुका हूँ, कंपनी के बारे में जानना ये बात की बात होती है। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, अगर आपको लिस्टिंग गेन चाहिए तो आपको GREY MARKET PREMIUM देखना है, बाजार का माहौल देखना है, चीज़ों को समझ कर उसमें पैसा लगा देना है। और अगर आपको IPO मिलता है तो आप GREY MARKET PREMIUM के हिसाब से जो लिस्टिंग गेन पाइए उसको लेकर बाहर चुपचाप आ जाइए, यही मैं आपको सलाह देता हूं। तो चलिए पहले देखते हैं कौन-कौन से IPO आ रहे हैं बाजार में और हमको कैसे किस IPO के साथ डील करना है। अगर आप देखोगे क्राफ्ट्समैन ऑटोमेशन और लक्ष्मी ऑर्गेनिक का जो IPO है ये शुरुआत करेगा सोमवार से, मतलब कि आप इसमें अप्लाई कर सकते हो सोमवार से, तो इस पर आपको फोकस रखना है बहुत ध्यान से। कल्याण ज्वेलर्स जो है इसका IPO मंगलवार से चालू होगा, तो इस पे आप फोकस रख सकते हो। तो हमारे सामने तीन IPO हो चुके हैं मंगलवार तक। उसके बाद सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक और नज़ारा टेक्नोलॉजी का IPO जो है ये शुरू होगा बुधवार से एप्लीकेशन के लिए। अभी ANUPAM RASAYAN ये IPO चालू है तो आप उसमें भी पैसा लगा सकते हो। मैं इन कंपनियों के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करूंगा, हो सकता है ANUPAM RASAYAN पर मेरी वीडियो आए तो इसलिए उसका जिक्र मैं यहाँ पर अभी नहीं करूंगा, लेकिन GREY MARKET PREMIUM की बात मैं सारे के सारे स्टॉक्स का करूंगा। चलिए आपको सीधे ले चलता हूँ, GREY MARKET PREMIUM समझा देता हूँ। सबसे पहले मैं जिस कंपनी की बात करना चाहूँगा वो रहेगी ANUPAM RASAYAN। मैं इसके बारे में एक अलग से वीडियो सोच रहा हूँ बना दूं आपके लिए। अभी के लिए इतना समझिए कि आपको क्लोज टू यहाँ पर पैंतीस परसेंट के आसपास का प्रीमियम मिलने वाला है, तो आप इसमें बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो। As of now GREY MARKET PREMIUM बढ़िया है, बाजार का माहौल थोड़ा सा नरम हुआ है, लेकिन इस नरमी के बावजूद भी GREY MARKET PREMIUM कुछ ज़्यादा नहीं फिसला है। तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा आपको सोच समझ करके एप्लीकेशन करना है। मैं अलग से वीडियो में आपको समझाऊंगा। अब सबसे पहले मैं जिस कंपनी की बात करूंगा वो रहेगी कल्याण ज्वेलर्स। ठीक है, ये कंपनी सत्तासी रुपए के आसपास, अ, अपना, अ, आई, IPO प्राइस लॉन्च की है और इनका जो GREY MARKET PREMIUM है वो केवल और केवल दस रुपए का है। मैं आपको समझाता हूं एग्जैक्टली, आपको समझना होगा कि क्यों कल्याण ज्वेलर्स को बाजार सम्मान नहीं दे रही है। क्यों? क्योंकि आप टाइटन का स्टॉक भी देखते होगे बाजार में, पीसी ज्वेलर्स भी है। और देखो चीज़ों को आपको उस माहौल में समझना है कि मैं कहता हूं आप बिजनेस के बारे में समझिए। अगर आप बिजनेस समझोगे, ज्वेलरी बिजनेस, तो आपको पता है कि यहाँ पर जो, अ, ये प्लेयर्स होते हैं जो अलग-अलग शहरों में रहते हैं, अलग-अलग जगहों पे, वो पर्सनल टच नहीं बना पाते। अगर हमको शादी में गहने लेने हैं तो बहुत रेयर चांसेस है कि मैं तनिष्क में चला जाऊंगा, कल्याण में चला जाऊंगा, पीसीजे में चला जाऊंगा। बहुत ज़्यादा चांसेस है कि मैं अपने आसपास किसी सुनार के यहाँ जाऊंगा, भैया हमको शादी के लिए दे दो, बढ़िया वो डिस्काउंट भी दे देगा, हमारा उस पर भरोसा भी है, हम चेंज करने जाएंगे ज़्यादा पर, हाँ, मतलब ट्रस्ट फैक्टर वहाँ पर ज़्यादा काम करता है, भले आपके पास ब्रांड वैल्यू हो। यानी कि आपके सामने कॉम्पिटिशन हद दर्जे का बहुत बड़ा है और इसी चीज़ को बाजार देखकर इनको सिर्फ और सिर्फ दस रुपये का प्रीमियम दे रही है। और मुझे, आ, आश्चर्य नहीं होगा अगर बाजार में कोई छोटा-मोटा करेक्शन आ जाता है पाँच सात परसेंट का, तो ये स्टॉक जो है वो डिस्काउंट पे लिस्ट हो जाए। यानी कि मैं सिंपली इस कंपनी की जो फ्यूचर ग्रोथ है उस पर बहुत ज़्यादा बेट नहीं कर सकता हूँ। और दूसरी चीज़, जो कंपनी का मैनेजमेंट है वो जिस हिसाब से काम करना चाहता है ना, मतलब अपने नाम की वैल्यू बढ़ाओ, काम की वैल्यू नहीं। मैं मतलब इस तरीके से मैं पर्सनल लेवल पे देखता हूँ, हो सकता है आप इसको दूसरे एंगल पे देख जाओ, क्योंकि आप इनके ब्रांड एम्बेसडर्स को देखिए, वो आकर कहेंगे कल्याण ज्वेलर में ये होता है वो होता है। भाई आप सामान दो, डिस्काउंट दो कस्टमर को, आप ऐड क्यों करा रहे हो? अब कुछ लोग कहोगे कि भैया बिना मार्केटिंग के सामान कहाँ से बिकेगा, तो भाई ये तो है फैक्टर कि एक त-, एक तरफ आपको मार्केटिंग पे अगर पैसा खर्च करना ही है तो आप छोटे लोगों से मार्केटिंग करवाओ, अपने हिसाब से अपने तरीके से कुछ इन, मतलब होता है ना कि कुछ इनोवेटिव टाइप का सोचो, मार्केटिंग ही अगर करनी, करनी है तो इतने बड़े-बड़े लोगों को आप ला रहे हो, उनको करोड़ों रुपए पे कर रहे हो, उससे बेटर है आप यही करोड़ों का डिस्काउंट जो है कस्टमर को पास ऑन करो, आपके नाम की वैल्यू अपने आप बनेगी। टाइटन के नाम की वैल्यू ऐसे नहीं बन गई है, धीरे-धीरे चीज़ें ग्रो करती हैं, ठीक। खैर इनका जो बिजनेस स्टाइल है वो मुझे नहीं पसंद है, और कंपनी के अगर आप फाइनेंशियल्स को भी देखोगे कुछ ज़्यादा बहुत तगड़ा ल्यूक्रेटिव नंबर वहाँ पर आपको नहीं दिखाई देगा। तो इसीलिए मुझे पर्सनली अगर ये GREY MARKET PREMIUM कम से कम तीस रुपये नहीं होता है, मैं यहाँ पर एप्लीकेशन नहीं करने वाला हूँ। भले, आ, GREY MARKET PREMIUM या बाजार एक तरफ चलती रहे, अगर ये तीस रुपये से नीचे रहेगा मैं यहाँ पर अप्लाई, अप्लाई नहीं करूँगा, क्योंकि मैं इसमें रिस्क नहीं लेना चाहता, ना किसी को दिलाना चाहता हूँ कि आप इसमें अप्लाई कीजिए। और वैसे भी अगर आपके पास लिमिटेड फंड है तो देखो, लिमिटेड फंड है कि आप एक ही दो IPO में अप्लाई कर सको, तो मैं आपको जाते जाते बता दूंगा कि इसमें आपको अप्लाई करना चाहिए किसमें नहीं। इसके बाद मैं बात करूंगा क्रा-, क्राफ्ट्समैन ऑटोमेशन की। ये कंपनी मुझे इंटरेस्टिंग लग रही है और जिनके साथ ये डील करती है वो लोग बहुत ही ट्रस्टवर्दी, अ, कंपनियाँ हैं। मतलब कि ये कंपनी पार्ट्स बनाती है किसका, किसका, गाड़ियों का, ठीक। अब ये गाड़ियाँ बनाने वाली इंडिया में जो कंपनियां हैं वो इनके साथ डील करती हैं, ये सारी कंपनियां ट्रस्टवर्दी हैं। इसका मतलब क्या है, जो इनका बिजनेस रेवेन्यू आएगा वहाँ पर हमको जो है कोई बहुत बड़ा डेंट नहीं अचानक से देखने, देखना पड़ सकता है। और आने वाले समय में चाहे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ जाएँ, चाहे जो भी आ जाए, इनका काम नहीं खत्म होने वाला है। इसलिए ये कंपनी मुझे इंटरेस्टिंग लगती है, आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हो अगर आपका मन है। GREY MARKET PREMIUM भी छः सौ रुपये के आसपास है, जो कि बढ़िया है। चालीस पैंतालीस परसेंट के आसपास का GREY MARKET PREMIUM as of now है। आपको ये रेगुलरली चेक करते रहना है, हम आपके लिए हो सकेगा अगली वीडियोस भी लाते रहेंगे, आपको समझा देंगे किस तरीके से आपको ये जो उतार चढ़ाव आते हैं GREY MARKET PREMIUM में, उसमें आपको मतलब वो चीज़ आपको देखकर अप्लाई करना चाहिए। अब आपको पता चल गया ये गाड़ियों के पार्ट्स वगैरह बनाती है, किस तरीके से चीज़ों को डील करती है, इनके फाइनेंशियल्स जो हैं वो ठीक ठाक है मतलब। और आने वाले समय में मुझे तो यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ जो लग रही है वो आने वाले समय में जो ग्रोथ हमको दिखाई देगी वो बड़े धमाकेदार टाइप की मुझे हमको दिखाई दे रही है। धमाकेदार इन द सेंस कि बड़ा डेंट तो आने से रहा, ठीक है, नॉर्मली चीज़ें आगे ही बढ़ेंगी और अगर आगे बढ़ी तो इस कंपनी को बहुत बेहतरीन फ़ायदा होने वाला है, तो आप इस पर फोकस रख सकते हो। लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स, ये कंपनी भी मुझे बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन लगती है। और देखो जिस सेगमेंट में ये डील करते हैं वो सेगमेंट ऐसा है कि वहाँ नए लोगों को बोला, बोला जाता है भैया क्या करने आए हो, जाओ निकल जाओ, बहुत कठिन काम है। मतलब।
हेक्टिक टाइप का काम है, यहाँ पर एक्सपर्टीज़ की बहुत ज़रूरत है, इसलिए इस कंपनी को एक्स्ट्रा प्रीमियम मिलना ही चाहिए। और आप वो यहाँ पर देख रहे हो क्लोज टू गजब का, गजब का भाई साहब, गजब का प्रीमियम है, पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा का प्रीमियम है और ये सबसे बेहतरीन IPO होगा आपको अप्लाई करने के लिए। लेकिन दिक्कत यही है कि यहाँ सबसे कम चांसेस हो सकते हैं आपको मिलने के। कंपनी का बिजनेस मॉडल बेहतरीन है, रेवेन्यू भी ठीक ठाक है, सारी चीज़ें परफेक्ट हैं। आने वाले समय में स्कोप भी बहुत बड़ा है और जिनके साथ ये डील करते हैं वो कंपनियां भी ट्रस्टवर्दी हैं, फार्मा सेक्टर्स के साथ डीलिंग है, मतलब ये ऐसे केमिकल्स बनाते हैं ना, मतलब उनका उपयोग अलग-अलग सेगमेंट में होता है, यानी कि आप यहाँ पर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो। बिजनेस मॉडल यूनिक टाइप का है और इस पे हो सकेगा मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। अभी के लिए आपको सिर्फ मैं grey market premium के हिसाब से मैं आपको एनालिसिस दे रहा हूँ, तो बहुत सारी बातें मैं मिस कर सकता हूँ, कुछ बातें ऊपर नीचे हो सकती हैं, तो उसके लिए माफ़ी। और मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी कि एक सौ तीस रुपये पे इनका शेयर प्राइस है, तो रिटेल इन्वेस्टर को मज़ा आ जाता है सस्ता शेयर देखकर। और देखिए सबसे सस्ता शेयर कल्याण ज्वेलर्स भाई साहब लाए हैं सत्तासी रुपये पे, लेकिन यहाँ पर भी इनको grey market premium नहीं मिल रहा है। क्यों नहीं मिल रहा है आपको पता है, मैंने समझाया कि इनको पहले तो जो सिटी वाइज जो होते हैं ना कॉम्पिटिशन, उनसे फेस करना है। दूसरी चीज़ जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में इनके बड़े प्लेयर्स हैं, इनके मतलब होता है ना कि जिन जिनसे इनको कम्पीट करना है वो भी बड़े हाँ बड़े नाम हैं, बड़ा काम भी उनका, उनसे कम्पीट करना है, मतलब इनके पास चारों तरफ से कंपटीशन है। बस इस लिक्विडिटी वाली बाज़ार में पैसा उठाना चाहते हैं, क्योंकि पैसा इनका ज़्यादा खर्च हो गया होगा। कहाँ पर? एडवर्टीजमेंट में आपने देखा होगा। कल्याण ज्वेलर्स में आइए, आपको फ्री में गहने मिलेंगे, आपकी बीबी खुश, आप भी खुश, आइए आइए। मैं सच में बता रहा हूँ, मुझे इस इस तरीके के बिजनेसेस बिल्कुल नापसंद होते हैं। मतलब काम धन काम धंधा अपना नहीं ठीक से करेंगे, ऐड करवाएंगे, हाँ भाई ये काम कर जाइए। खैर अब बात करते हैं नज़ारा टेक्नोलॉजीज़ की। ये है ये है भविष्य, ये है फ्यूचर। आज से तीन साल चार साल पहले कोई सोच नहीं सकता था कि ऐसा IPO इंडिया में लॉन्च होगा। बहुत ही बेहतरीन है और सब लोग तो कह रहे हैं कि यहाँ पर झुनझुनवाला साहब का भी झुनझुना बजेगा, तो ऐसा कीजिए अप्लाई ज़रूर करना है। बहुत ही शुभ नंबर पे ग्यारह सौ एक पे आया आया है इसका भी IPO, अप्लाई तो ज़रूर करना है। इंटरेस्टिंग कंपनी है, आने वाले समय में धमाका करेगी, हो सकेगा इस पर भी वीडियो आएगी आएगी आएगी। Grey market premium भी यहाँ पर पचास परसेंट के आसपास का है, क्लोज टू पैंतालीस पचास परसेंट, और ये बढ़ने के आसार हैं। याद रखिएगा, अगर बाजार में थोड़ी सी आ, जो दिक्कत चल रही है, नेगेटिविटी, ये अगर ख़त्म होती है तो यहाँ पर प्रीमियम जो है सात सौ रुपये तक भी जा सकता है। तो तैयारी बनाकर रखिएगा, बेहतरीन IPO ये भी साबित हो सकता है इस हफ्ते का। खैर ये हफ्ता तो एकदम IPO से भरा पड़ा है, मार्च एंड धमाका कर रही है, मतलब ये कंपनियां बहती गंगा में हाथ धो रही हैं। अब जिस कंपनी की मैं बात करने चल रहा हूं, सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक, ये IPO मेरा फेवरेट है। कौन सा? लक्ष्मी ऑर्गेनिक, लेकिन ये कंपनी मेरी फेवरेट है। मतलब लॉन्ग टर्म में अगर किसी एक कंपनी में मुझे आंख बंद करके पैसा लगाना हो तो मैं लगाऊंगा सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक में। छोटी कंपनी है, छोटा बैंक है, लेकिन जो अपॉर्चुनिटी है, मतलब जो रिस्क रिवार्ड रेशियो है, जो मैं रिवार्ड पा सकता हूं अगले दस साल में, हो सकता है ये बैंक हमको पंद्रह गुना का रिटर्न दे दे, पंद्रह सौ परसेंट का। और ये मैं बहुत उड़ा कर नहीं बता रहा हूँ, एकदम नॉर्मल सेंस में बता रहा हूँ, जिस हिसाब से इनकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है उसी हिसाब से मैं बता रहा हूँ।
क्योंकि ये एक बैंक है इसलिए उतना ज़्यादा प्रीमियम नहीं मिल रहा है जितना लक्ष्मी ऑर्गेनिक को मिल रहा है, क्योंकि इनका भी कंपटीशन बहुत ज़्यादा है और कुछ चीज़ें यहाँ पर दिक्कत कर रही हैं, जैसे कि जो इनके सिक्योर्ड लोन्स हैं वहाँ पर कुछ इशू आए हुए हैं, मैं पढ़ रहा था। तो देखो आपको अलग-अलग चीज़ें बताई जा सकती हैं, लेकिन अच्छी बात यह है जो secure secure loans close to सत्तर पर, नहीं, पचहत्तर परसेंट के आसपास आया हुआ है, लेकिन वहाँ पर अच्छी बात यह है कि छोटे-छोटे ये लोन बांटे हुए हैं, ठीक है, छोटा-छोटा लोन बांटे हुए हैं, तो इसलिए बहुत बड़ा डेंट अचानक से नहीं आ जाएगा। अब देखना यह है कि बैंकिंग सेक्टर में ये जो स्मॉल फाइनेंस बैंक की रैली चलती है उसको किस हिसाब से ये बैंक जो है स्मॉल फाइनेंस बैंक यूटिलाइज कर सकता है। छोटे small finances bank, small finance बैंकों में बहुत बड़ा कंपटीशन अभी तो नहीं है, लेकिन जो जिनसे है वो थोड़ा से बड़े नाम है। तो आपको पता है कि एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक कितना बढ़िया परफॉर्म किया है, आपको पता है सारी चीज़ें वहाँ पर कंट्रोल में है, एनपीएस वगैरह भी इनके ठीक ठाक हैं, और जो पिछले समय में ग्रोथ वगैरह इन्होंने नंबर्स में दिखाया है वो भी बढ़िया है। तो कंपनी मुझे बहुत पसंद है, लॉन्ग टर्म की बेट मुझे बहुत पसंद आती है। IPO अगर मुझे कोई मजबूरी में आप कहोगे इनमें से कोई दो IPO आपको सेलेक्ट ही करना है जिसमें आपको अप्लाई ही करना है, तो मैं लक्ष्मी ऑर्गेनिक करूँगा लिस्टिंग गेन खाने के लिए। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक। अगर मुझे तीन सेलेक्ट करना पड़े तो मैं नज़ारा को अगला सेलेक्ट करूंगा। अगर मुझे चार सेलेक्ट करना पड़े तो मैं क्राफ्टमैन, क्राफ्ट्समैन ऑटोमेशन को सेलेक्ट करूंगा। आपको पता है फिर Anupam Rasayan, और फिर सबसे अंत में अगर मैं किसी को मजबूरी कनपटी पे बंदूक सटाओगे और बोलोगे भैया आप खरीदो खरीदो खरीदो, तो मैं कहूँगा भैया लाओ दे दो, कल्याण ज्वेलर्स को भी दे दो। I hope मैंने आपको grey market premium का अच्छे से एनालिसिस दे दिया, आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। मैंने आपको कई बार ये बात बताई हुई है कि भैया देखो, आपको अगर ग्रे, जो लिस्टिंग गेन होता है उसके उससे मतलब है लॉन्ग टर्म के बारे में, और मुझे पता है 95% लोग कुछ नहीं सोचते हैं लॉन्ग टर्म के बारे में। फालतू में मैं आपका समय बर्बाद करूँ कि ये कंपनी ये करती है, यहाँ से शुरू हुई, यहाँ से जाती है, यहाँ से आती है, ये काम करती है, यहाँ से उठाती है, यहाँ से जाती है, तो टाइम वेस्ट ही होगा I think so. बाकी जिस पे ज़्यादा रिक्वेस्ट आएंगी उस पर वीडियो बनाने के लिए मैं आपके साथ हाजिर रहूँगा। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लेना, घंटी भी बजा देना। हम मिलेंगे फिर से। हफ्ते का एंजॉयमेंट लेते रहिए, पैसा खाते में रखे रहिएगा। नमस्कार।